Hello guys, welcome back to our gardening channel Pramod Udyan. तो फ्रेंड्स, आप सबको जैसे कि मैं बताया था, अब मैं गांव आ चुका हूं। आज सुबह ही आया और अभी बस थोड़ा लेट ब्रेकफास्ट करके अभी गार्डन पे आ गया हूँ। सो आज भी संडे है, चलिए गार्डन ओवरव्यू आप सबके साथ ज़रूर शेयर कर दूँगा। यहाँ पे देखिए, शुरू करते हैं यहाँ से। देखिए, मिनी चांदनी का जो प्लांट था, हर एक प्लांट में फ्लावरिंग तो बहुत ही अच्छा हो रहा है, पर देखिए इसमें ग्रोथ में थोड़ा सा रुकावट आ गया है क्योंकि इनमें मिलीबग का अटैक रेगुलरली कंटिन्यू हो रहा है यहाँ पे। और उनके नीचे ये सारे जो मेरे अरेलिया का ड्वार्फ वेराइटी का प्लांट था, इनमें थोड़ा सा पार्ट जो रटिंग हो रहा है और इनमें से गल कर मरने लगे हैं। देखिए, बहुत हेवी वाटरिंग के कारण। आगे मैं इसका वाटरिंग का ध्यान रखने के लिए ज़रूर घर पे बोलूँगा। और उसी की तरह देखिए, ये वाला पैकेट अभी टूट चुका है, तो इसको मुझे और एक नया पैकेट प्रोवाइड करना पड़ेगा ताकि इसका ग्रोथ में कोई भी रुकावट ना आए। और उस तरह से देखिए, सारे मेरे कलंचू में नए नए ग्रोथ आना शुरू हो गए हैं और इनमें से बडिंग आना भी शुरू होने ही वाला है। देखिए, इस बार इसमें तो पाँच टिप्स का फूल खिलेंगे। इसमें हर एक में मैं पिंचिंग कर दिया था तो उसमें बहुत ही सुंदर ग्रोथ आ गया है। और देखिए, सारे रोज़ की जो ट्रांसप्लांट किया था, इनमें कितने सुंदर से ग्रोथ आ गया है, कितने सारे नए ग्रोथ निकला है। और एक प्लांट में इसमें देखिए कितना बड़ा वाला मदर प्लांट की तरह फ्लावरिंग हुआ था। और इसमें फिर से एक बार सॉफ्ट पिंचिंग करना पड़ेगा क्योंकि जितने सारे डेड सूट्स निकल रहा है इनके तरह इसमें फ्लावरिंग तो नहीं होगा, पर प्लांट का सारे जो एनर्जी होता है ये सारे सक कर लेते हैं। और उसी की तरह देखिए, ये सारे ये जितने भी मैंने लगा था सल्विया का प्लांट, यहाँ पे देखिए इसमें फ्लावरिंग आना शुरू हो गया है। और इसमें से जब बर्ड बनेगा और सॉरी जिसमें इसमें जब सीड्स बनेगा तो बहुत सारे प्लांट अपने आप ही उग जाएंगे और उन सबको अरेंज करके फिर से और एक नया बैच में ले पाऊँगा। और देखिए, ये सारे क्राइसेंथेमम में अभी बडिंग हो गया है। अभी मैं इनको और पिंचिंग नहीं करूँगा क्योंकि बहुत लेट हो जाएगा। देखिए, इतना बड़ा बड़ा बडिंग आ गया है इसमें। सो सोचता हूँ कि इनमें इससे ही फ्लावरिंग ले जाऊँ। और अगले साल तो अब मेरे से पास तो शेडिंग आ गया है, मेरे नर्सरी सेटअप हो गया है, तो अगले साल बहुत ही जल्दी इसमें थोड़ा सा काम करना शुरू कर दूंगा ताकि बहुत सारे फ्लावरिंग ले पाऊँ। और ये देखिए, बड़ा वाला कलंचू का प्लांट, इसमें बहुत सारे फ्लावर होगा। और ये देखिए कितने सुंदर से इनमें ग्रोथ आ गया है। ये है मदर प्लांट रोज़ का, देखिए कितने सुंदर से बहुत सारे नए नए ग्रोथ निकल रहा है।
और ये है हमारा सबसे प्यारा सा, और ये हमारा घर का मेहमान है, नहीं हमारा घर का मेंबर है। तो ये हमारा गार्डन का बहुत ही ख्याल रखता है यहाँ पे। सुबह से आके यहाँ पे धूप में ऐसे ही खिलता रहता है। देखिए यहाँ पे छुप गया है मिनी चंदनी के प्लांट के नीचे। इन सभी जितने भी लालसा का मैंने शेपिंग किया था उन सभी फिर से शेप से बाहर निकल गए, इनमें ओवर ग्रोथ हो गया है। इन सब का फिर से इस बार पिंचिंग करूँगा और भी थोड़ा घना बन पाए और इनमें थोड़ा सा शेप चले आए, ताकि इस प्लांट की तरह एक ही लाइन में प्लांटिंग कलर दिखेगा तो बहुत ही सुंदर नज़र आएगा। ये जो एक नया प्लांट मैंने लगाया था, इसमें देखिए अभी फिर से नया ग्रोथ आना शुरू हो गया है और ये बहुत ही जल्दी फ्लावरिंग पे आएगा। इसका फ्लावरिंग आप सबके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। इसमें पर्पल कलर की फ्लावरिंग होता है। देखिए ये जो नया प्लांट रोज़ का मैंने तैयार किया था, इस बार कुछ कुछ प्लांट तो बच गए और कुछ में मरने लगे हैं। और इसमें देखिए दो कटिंग से एक बचा है, एक मर गया है। जितने भी कटिंग्स मर गए हैं उन सबको मैं रिमूव कर दूंगा और इसमें कुछ नया प्लांट लगा दूंगा। ये जो मेरा पिंक कलर का सबसे प्यारा सा पर्सलेन का प्लांट का कटिंग एक चलने लगा है यहाँ पे। और ये जो छोटा सा कसमस का कटिंग मैंने कहीं से ला के लगाया था, इसमें देखिए अभी बर्डिंग आना शुरू हो गया है और इसमें जब फ्लावरिंग होगा तो पता चलेगा किस कलर का है। और इसके जब सीड बन जाएगा तो मेरे पास बहुत ही कसमस का प्लांट हो जाएगा। और ये देखिए सिंगल पेटल के रोज़ में देखिए बहुत ही सुंदर से बर्डिंग आ रहा है, फ्लावरिंग भी चल रहा है। इसमें ज़्यादा वाटरिंग के कारण इनमें ग्रोथ बहुत ही कम हो गया है। और ये देखिए बर्लेरिया क्रिस्टाटा का पर्पल कलर, ये कल खिलेगा तो ये जब खिलेगा आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। और ये देखिए इसी साल मैंने छोटा सा कटिंग, बस इतना सा कटिंग मेरे पास बचा था, उसको लगा के बस इतना बड़ा सा प्लांट हो गया है अब मेरे पास। और ये भी एक जो पिंक कलर का प्लांट बचा है पर्सलेन का कटिंग, और इसको भी मुझे कहीं लगाना है क्योंकि इसका ब्रीडिंग मेरे पास ख़त्म हो गया है पूरी तरह से। ये वाइट कलर का अपराजिता का प्लांट पता नहीं इसमें क्या हो गया है। इसमें देखिए कितने सारे नए ग्रोथ तो निकल रहे थे, पर ये प्लांट अभी शायद मर जाएगा ऐसे लगता है, पता नहीं क्या होगा आगे। थोड़ा सा इसमें हल्दी स्प्रे कर दूंगा, इसके जो रूट में दे दूंगा ताकि फंगस अटैक होगा तो वो कम हो जाएगा। और यहाँ पे जितने भी सारे मेरे परमानेंट प्लांट्स प्लेस किए गए थे उन सब में बहुत ही सुंदर से ग्रोथ है। इन सब की फिर से ऊपर से एक बार पिंचिंग करना पड़ेगा इसी तरह, ताकि इसमें और भी कुछ ब्रांचेस निकल पाए और ये और भी घना बन जाए। इसमें देखिए कितने सारे नए ग्रोथ निकल रहा है। इसमें जो मैं दो कटिंग लगाया था संगप इंडिया का, अभी देखिए इसमें दो ही कटिंग चलने लगे हैं और इसमें मेरे पास दो प्लांट फिर से नए रेडी हो गए।
इसी तरह देखिए इस वाले प्लांटर में भी इसमें जो तीन नए नए ग्रोथ निकला था और तीन ब्रांचेस बने थे, उन सबको मैं फिर से अभी ऊपर से पिंचिंग कर रहा हूँ ताकि ये एक कटिंग से तीन तीन कटिंग बन जाएगा, नया ब्रांच निकलेगा तो प्लांट और भी घना नज़र आएगा। देखिए कितने सारे इनकी जो टिप्स में निकल दिया और जो भी पत्ते मर रहे, सूख रहे, उन सबको आपको हटाना चाहिए और नीचे वाले पत्ते को तो ज़रूर हटाना चाहिए ताकि एयर कन वेंटिलेट बहुत ही अच्छी तरह से हो पाए और प्लांट बहुत सुंदर से ग्रो कर पाए। ये जो पर्पल कलर का जो अपराजिता का प्लांट था, इसमें ग्रोथ बहुत ही सुंदर से चल रहा है और इसमें फ्लावरिंग हर रोज़ एक एक करके आ रहा है। देखिए ये जो मेरा सारे परचुलाका का मिक्स वेराइटी का प्लांटर था, इसमें देखिए मैंने कुछ सीड्स ग्रो किया था, ये सल्विया का सीड्स है और इनमें देखिए कितने सुंदर से ये ग्रोथ में आना शुरू हो गया है। ये नया हिबिस्कस में जो कटिंग ग्रो किया था, शायद ये चलने लगा है, फ्रेश नज़र आ रहा है। तो ये जब ग्रो कर जाएगा तो इसको ज़मीन में ग्रो कर दूंगा और बहुत सुंदर से फ्लावरिंग बड़े बड़े साइज़ में, बिग साइज़ का फ्लावरिंग आता है इसमें। ये जो नया वैरायटी का अपराजिता मैंने प्लांट ग्रो किया था और इसमें देखिए कितने सुंदर से इसमें ग्रोथ आना शुरू हो गया है, सारे निकल रहे हैं अभी। और ये कितना सुंदर से खिला है एक पर्सलेन। फ्रेंच मैरीगोल्ड की बहुत सी कटिंग गल गई और बस इतने से कटिंग चलने लगा है और इन सबको मैं ट्रांसफ़र कर दूंगा कुछ कुछ प्लांटर में और कुछ ज़मीन में, तो बहुत सारे नए प्लांट मेरे पास हो जाएंगे। इनका ऊपर से पिंचिंग करके इनका हेवी ग्रोथ ले जाऊंगा पहले और उसके बाद फ्लावरिंग लूँगा। इसमें भी देखिए कितने सारे सल्विया के नए नए प्लांट रेडी हो गए हैं। ये अभी इनमें थोड़ा सा स्ट्रेस नज़र आ रहा है, तो इसलिए मैं इनको छोटा-छोटा प्लांटर प्रोवाइड करके जो पैकेट का उनको यहाँ पे शिफ्ट कर दूंगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। सो गार्डन में आ गया हूँ तो बहुत सारे काम होगा और उस काम के करने के बाद आप सबके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। तब तक के लिए जुड़े रहने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करना, कमेंट में बताना आज का गार्डन ओवरव्यू आप सबको कैसा लगा।